Hello respected friends, very good evening. आज हम आपका इस वीडियो सीरीज़ में मेंसुरेशंस का क्वेश्चन लेने वाले हैं। ये मेंसुरेशंस का क्वेश्चन जो लास्ट ADRE में जितना सारा क्वेश्चंस आया हुआ है वो सारा का सारा क्वेश्चंस हम इसी कंपाइलेशन वीडियो में हम कवर अप करने वाले हैं। ये आपका grade 3 का भी क्वेश्चंस है, ये आपका grade 4 लेवल का भी क्वेश्चंस है। तो सारा का सारा मेंसुरेशंस का क्वेश्चंस आपको इस वीडियो में आपको सारा का सारा मिल जाएगा। अगर आप नया है हमारे इस चैनल में तो आई welcome you here, और एक छोटा सा सपोर्ट रहेगा आपके साइड से if you do subscribe this channel. और अगर वीडियो अच्छा लगे तो please do like this video and share with your friends. तो चलो जी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चंस, पहला क्वेश्चन में हमारा क्या बोल रहा है, the circumferential length of a circle of radius 7 centimetre is used to construct a square. The length of the side of the square is. Question में आपका क्या बोल रहा है, क्वेश्चन में आपका ये बोल रहा है कि आपके पास एक सर्कल है, ठीक है, आपके पास यहाँ पे कोई एक सर्कल है, आपके पास एक सर्कल है जिस सर्कल का रेडियस आपको दिया है, आपको सर्कल का रेडियस दिया हुआ है 7 सेंटीमीटर, ठीक है, 7 सेंटीमीटर रेडियस दिया हुआ है। और बोल रहा है कि ये सर्कल का अगर आप सरकमफेरेंस निकालोगे ना, ये सर्कल का सरकमफेरेंस निकालने के बाद जो लेंथ आएगा ना, वही लेंथ यूज करके यहाँ पे एक स्क्वायर बनाया गया है। समझ रहे हो, इससे आपको क्या बनाया गया है, इससे आपका एक स्क्वायर बनाया गया है, इससे आपका एक स्क्वायर बनाया गया है। तो पू-, पूछ रहा है आपसे कि इस स्क्वायर का लेंथ क्या होगा, ये आपका क्वेश्चन है। बहुत अच्छा। सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल का फॉर्मूला होता है आपका 2 पाई आर, आर का मतलब रेडियस, पाई का वैल्यू 22/7, रेडियस का वैल्यू 7, 7 7 गेटिंग कैंसिल, तो सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल आ गया आपका 44, और यही 44 लेंथ आपका यूज हुआ है आपका स्क्वायर में। तो perimeter of square, perimeter of square is equals to perimeter of circle. लेकिन सर्कल में आपका पेरीमीटर नहीं बोला जाता है, सर्कल में आपका सरकमफेरेंस बोला जाता है। मतलब एक जिनिस एकटाও इकानो पेरीमीटर हुआ हुआ है, इकानो सरकमफेरेंस हुआ हुआ है, बात एक ही है आपका। तो perimeter of square is equals to circumference of circle, ये आपका क्वेश्चन में दिया हुआ है। सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल अभी हमारा निकला है 44। पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला होता है 4a। 4a कैसे आया, सब लेंथ आपका ए है, तो चारों लेंथ अगर आप ऐड कर देंगे तो आपका 4a आ जाएगा। 4a अगर 44 है तो ए का वैल्यू होगा आपका 11। तो लेंथ ऑफ स्क्वायर कितना आ गया, लेंथ ऑफ स्क्वायर आपका आ गया 11। 11 है, हाँ जी है, option B will be the right answer. बहुत ही अच्छा।
फिर उसके बाद आप अगले वाले क्वेश्चन में आप आ जाइए, क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन नंबर टू में हमारा क्या बोल रहा है, a rectangle has 15 centimetre as its length and 150 centimetre square as its area. आपको बोल रहा है कि आपके पास कोई एक रेक्टेंगल आपके पास दिया हुआ है और इस रेक्टेंगल का लेंथ आपको दिया हुआ है 15 और इसका एरिया, इस एरिया, इसका एरिया आपको दिया हुआ है 150, ठीक है। If area is increase to one complete one by three times, area बढ़ा दिया गया है, इसका जो एरिया है, इसका जो एरिया है वो एरिया बढ़ गया है। कितना बढ़ा, one complete one by three times. One complete one by three का मतलब थ्री वन ज़ा थ्री प्लस वन फोर, फोर बाई थ्री टाइम्स बढ़ गया है। ओरिजिनल आपका कितना था, ओरिजिनल था आपका 150 और 150 का फोर बाई थ्री टाइम्स बढ़ गया है, तो 150 का फोर बाई थ्री टाइम्स कितना होता है आपका, थ्री आपका 150 में जाएगा 50 टाइम्स, फोर इंटू फिफ्टी टू हंड्रेड। तो अभी आपका जो नया जो एरिया है आपका आया है, वो नया एरिया आपका कितना आया है, 200। बहुत बढ़िया। आपको अभी पूछ रहा है कि इसका, अच्छा अभी फिर से मैं ज़ीरो से स्टार्ट कर रहा हूँ। A rectangle has 15 centimetre as its length, 15 centimetre length है एंड 150 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका एरिया है। If the area is increase to one complete one by three times, अभी एरिया हमारा 200 हो गया। The original area increase its length only, हमें ओनली लेंथ आपका बड़ा है लेकिन आपका ब्रेड्थ सेम रहा है। तो यहाँ पे जो आपका ब्रेड्थ है, यहाँ पे भी आपका ब्रेड्थ वही है, बी आपका सेम है, लेंथ आपका चेंज हुआ है। तो यहाँ पे नया लेंथ आपका कितना है वो आपको निकालना है। क्वेश्चन में पूछ रहा है कि न्यू पेरीमीटर, ये इसका पेरीमीटर कितना होगा वो आपसे पूछा है। अगर आपको पेरीमीटर, अगर आपको पेरीमीटर ऑफ अगर रेक्टेंगल अगर आपको निकालना है तो इसका फॉर्मूला होता है two into L plus B. तो बी तो आपका सेम है। तो देखो एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला होता है length into breadth. Area of rectangle यहाँ पे दिया हुआ है आपका 150, लेंथ है आपका 15, ब्रेड्थ आपका निकालना है। तो वन फिफ्टीन, 150 में 15 जाएगा आपका 10 टाइम्स, तो ब्रेड्थ आपका हो गया 10, ब्रेड्थ 10 हुई कैसे। तो अगर आपका ब्रेड्थ अगर आपका 10 है तो ब्रेड्थ तो आपका सेम है। तो area of rectangle is equals to length into breadth. Length है आपका, एरिया ऑफ रेक्टेंगल अभी नया वाला का एरिया कितना है 200, लेंथ आपको निकालना है, लेकिन क्वेश्चन में बोल रहा है the original area by increasing its length only, only आपका लेंथ इंक्रीज हो रहा है, ब्रेड्थ के बारे में नहीं बोला, तो ब्रेड्थ आपका सेम ही रहेगा। तो ब्रेड्थ अभी निकला कितना है आपका 10, तो 0 0 गेटिंग कैंसिल, तो लेंथ आपका कितना आ गया, लेंथ आ गया 20।
और अगर आपका लेंथ 20 है तो पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल कितना हो जाएगा, 2 इंटू लेंथ आया 20, ब्रेड्थ आया 10, 10 प्लस 20 30, 30 इंटू 2 60। तो अभी नया वाला पेरीमीटर आपका कितना आया, 60। 60 will be the right answer option B. ठीक है सर, आई होप यहाँ तक आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। अगर यहाँ, अगर आप हमारे साथ, अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, अगर आप थोड़ा बहुत अगर आप हमसे मोटिवेटेड है या फिर कुछ हेल्प हुआ है हमसे इस जर्नी में, तो please do support this channel. आपका हेल्प का, आपका सपोर्ट का ज़रूरत है। हमें इस फैमिली को और आगे बढ़ा के लेके जाना है और इसके लिए आपका हेल्प ज़रूर चाहिए होगा। तो अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe this channel. चलो जी फिर आगे चलेंगे। Question number three, question number 3 में हमारा क्या बोल रहा है, the total surface area of a cube is 96 centimetre square. ठीक है, तो total surface area of cube, total surface area of cube का फॉर्मूला क्या होता है? Total surface area of cube हमारा कितना दिया हुआ है, 96 दिया हुआ है। और total surface area of cube का फॉर्मूला क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर। ये फॉर्मूला याद कर लेना, six A square equals to ninety six. तो A square 96 divided by 6 हो जाएगा 16। तो ए का वैल्यू आ गया 4, ए का वैल्यू आ गया आपका 4। बहुत बढ़िया, आगे आ जाइए। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the volume of the cube. तो आपको वॉल्यूम ऑफ क्यूब आपसे पूछा है। वॉल्यूम ऑफ क्यूब का फॉर्मूला होता है आपका ए क्यूब, ए का वैल्यू 4, तो 4 क्यूब, 4 क्यूब मतलब 4 इंटू 4 इंटू 4, तो ये हो गया हमारा 64 क्यूबिक सेंटीमीटर, सेंटीमीटर क्यूब। वैसे टाइप नहीं कर पाया तो ऐसे लिख दिया है, वैसे ऑप्शन में ऐसा क्यूबिक सेंटीमीटर ऐसे दिया हुआ था। ठीक है, आगे आ जाइए क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 में हमारा क्या बोल रहा है, the ratio of the radius, radii, radius का प्लूरल होता है आपका radii. The ratio of the radii of two circle is, is two is to three, ये टू नहीं होगा। The ratio of the radii of two circle is two is to three, the ratio of the areas of the two circle is, तो दो सर्कल का रेडियस का रेशियो दिया हुआ है टू इज टू थ्री, तो यहाँ पे आपका आर वन और आर टू का रेशियो दिया हुआ है टू इज टू थ्री। हमने आपको बोला था कभी भी अगर आपको रेशियो दिया है और अगर आपको रेशियो हटाना है तो आप एक्स ले आइए, आपका रेशियो हट जाएगा। तो area of circle 1, area of circle 1 इसका फॉर्मूला क्या होगा, पाई आर वन का स्क्वायर, और दोनों सर्कल का एरिया का रेशियो पूछा है, तो एरिया ऑफ सर्कल टू क्या हो जाएगा आपका पाई आर टू का स्क्वायर, ठीक है। Pi pi getting cancel, R one का स्क्वायर, आर वन का स्क्वायर मतलब टू एक्स का whole square divided by three x का होल स्क्वायर, तो टू, टू स्क्वायर मतलब फोर, तो फोर एक्स स्क्वायर, और थ्री का स्क्वायर मतलब नाइन, तो ये नाइन का square, x square x square getting cancel, four is to nine, यह इसका आंसर है। हमेशा आप ध्यान रखना एक सेकंड में इसका आंसर, आप इसका शॉर्ट ट्रिक देख लीजिए। कभी भी अगर आपका इसका, अगर आपको कभी भी अगर इसमें अगर आपका, अगर आपको दो रेडियस अगर आपका दिया हुआ है, अगर आपको दो रेडियस अगर आपको दिया है, अगर कहीं पे भी अगर आपको दो रेडियस का रेशियो अगर आपको दिया है और आपका अगर आपका एरिया का रेशियो पूछा है, अगर आपका एरिया का रे-, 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 रेडियस का रेशियो दिया है, एरिया का रेशियो पूछा है, तो आपको कुछ नहीं करना है, R one upon R one और आर टू का स्क्वायर कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा एक सेकंड में। That is the short trick, ठीक है। तो ये आप शॉर्ट ट्रिक आप याद कर लेना, आपको कुछ नहीं करना है सर, आपको बस आर वन और आर टू का स्क्वायर ले लीजिए। अगर आप आर वन और आर टू का अगर आप स्क्वायर ले लेंगे तो इससे आपका एरिया का भी रेशियो आ जाएगा। आपको ये सारा स्टेप करने का ज़रूरत नहीं, एक सेकंड में आंसर। फिर उसके बाद आप अगला वाला क्वेश्चन में आप आ जाइए, क्वेश्चन नंबर फाइव आपका क्या बोल रहा है, the area of an equilateral triangle with the length of side of twelve centimetre. तो इक्विलेटरल ट्राइंगल का साइड आपको दिया हुआ है आपका ट्वेल्व सेंटीमीटर और आपका एरिया आपसे पूछा है, तो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्राइंगल का फॉर्मूला होता है आपका root three by four S square, root three by four S square, root three by four. A का वैल्यू कितना है आपका यहाँ पे, ए का वैल्यू है आपका ट्वेल्व, तो यहाँ पे होगा आपका ट्वेल्व का स्क्वायर, मतलब ट्वेल्व आपका दो बार आएगा। फोर आपका ट्वेल्व में जाएगा three times, three into twelve हो जाएगा हमारा thirty six, thirty six root three, तो थर्टी सिक्स रूट थ्री इसका मतलब कितना है आपका option D will be the right answer. ठीक है जी, आई होप यहाँ तक आपका पूरा क्लियर हो गया होगा। फिर उसके बाद फिर आप अगले वाले क्वेश्चन में आप आ जाइए, question number six. Question number six में हमारा क्या बोल रहा है, Ravi plans to tie his kitchen floor with the square tiles. तो मान लीजिए कि आपका, आपके घर में एक किचन है और ये वाला, ये आपके घर में आपका किचन है, ये किचन का फ्लोर है, ठीक है, किचन का फ्लोर है, बहुत बढ़िया है। फिर उसके बाद आप आगे आ जाइए, Ravi plans to tile his kitchen floor with the square tiles. तो अभी आपको ना यहाँ पे स्क्वायर टाइल, आपको, आपको टाइल्स लगाना है, यहाँ पे आपको टाइल्स लगाना है स्क्वायर साइज का, स्क्वायर साइज का ऐसा टाइल्स लगाना है आपको, ठीक है। Ravi plans to tile his kitchen floor with the square tiles. Each of the tile has a side of 10 centimetre. तो इसका साइड आपको 10 सेंटीमीटर दिया हुआ है। जो टाइल्स का जो साइज है ना सर, वो आपका 10 सेंटीमीटर आपका दिया है। The kitchen is 2.4 metre long. Kitchen आपका 2.4 मीटर लॉन्ग है, ये 2.4 मीटर है और ये आपका 1.6 मीटर आपका ये है, ठीक है। अब क्वेश्चन में बोल रहा है कि the kitchen is one, sorry, the kitchen is 2.4 metre long and 1.6 metre wide. How many tiles नहीं, sorry, how many tiles, how many tiles will Ravi need. Ravi को कितना टाइल्स चाहिए? मान लीजिए कि मैंने मान लिया कि यहाँ पे रवि को एन टाइल्स चाहिए। तो मैं सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, मैं एरिया ऑफ टाइल्स निकाल लेता हूँ। तो एरिया ऑफ टाइल्स का मतलब है आपका एरिया ऑफ स्क्वायर, है ना सर। एरिया ऑफ टाइल्स का मतलब है यहाँ पे एरिया ऑफ स्क्वायर। तो एरिया ऑफ स्क्वायर हो जाएगा हमारा, एरिया ऑफ स्क्वायर का होता है हमारा एस स्क्वायर, मतलब यहाँ पे टेन इंटू टेन, इसका मतलब है 100 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो एक स्क्वायर का एरिया आपको मिल गया है, एक स्क्वायर का, एक टाइल्स का एरिया आपको मिल गया है 100, मतलब ये आपका 100 आपका ले रहा है। और ऐसा कितना ले रहा है आपका, ऐसे बॉक्स मैंने मान लिया कि एन बॉक्स ले रहा है, ऐसा, ऐसा एक्स बॉल, ऐसा एक्स बॉक्स लग रहा है, एक्स टाइल्स लग रहा है आपका फ्लोर में। तो मैं यहाँ से बोल सकता हूँ एक्स इंटू एक्स या फिर एन ले लीजिए, यहाँ पे मैंने एन लिया तो मैं एन ही लेता हूँ। तो मैंने बोला कि मुझे एन टाइल्स चाहिए, तो N into area of square, square मतलब area of tiles in equals to area of kitchen floor, area of K F, K F मतलब किचन फ्लोर। अब यहाँ पे देखो सर, यहाँ पे जब हम एरिया ऑफ स्क्वायर जब निकाले हैं तो ये सेंटीमीटर यूनिट में है, लेकिन ये मीटर में है, तो आपको सेंटीमीटर से आपको मीटर में जाना पड़ेगा। और अगर आपको सॉरी, यहाँ पे हमने एरिया सेंटीमीटर में निकाल लिया, लेकिन यहाँ पे यूनिट हमारा मीटर में है, तो हम इसको सेंटीमीटर में ही ले जाएंगे। 100 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 100 सेंटीमीटर में हमारा 1 मीटर होता है। तो 1 मीटर से अगर सेंटीमीटर में जाना है तो हम इसको 100 से प्रोडक्ट करेंगे, तो ये हमारा हो जाएगा 240 सेंटीमीटर। ये हो जाएगा हमारा टू फोर, टू फोर्टी सेंटीमीटर। और 1.6 को अगर हम 100 से प्रोडक्ट किया तो ये हमारा हो जाएगा 160 सेंटीमीटर।
तो N into area of square, area of square हमारा कितना है, हमारा 100 है। Area of kitchen floor, kitchen floor का मतलब ये तो रेक्टेंगुलर है तो लेंथ इंटू ब्रेड्थ होगा, जिसमें हमारा लेंथ हमारा कितना है सर, लेंथ हमारा है 240, लेंथ हमारा 240, ब्रेड्थ हमारा 160। तो N into hundred is equals to two forty into one sixty. ये ग्रेड 3 में आया हुआ क्वेश्चन है। Zero zero getting cancel, zero zero getting cancel. तो यहाँ पे मैं एन का वैल्यू निकालूंगा। अगर मैं एन का वैल्यू अगर निकालूंगा तो आप प्रोडक्ट करोगे यहाँ पे 24 को 16 से प्रोडक्ट कीजिए। 24 को अगर आप 16 से अगर आप प्रोडक्ट करोगे तो आपको मिलेगा 384। इसका मतलब है कि आपको कितना टाइल्स लगेगा आपके किचन फ्लोर में, 384 आपका टाइल्स लगेगा आपके किचन में। ये ऐसा कैलकुलेशन बड़ा अच्छा कैलकुलेशन है और ऐसा हमें पता भी होना चाहिए, क्योंकि जब हम घर में टाइल्स वगैरह का जब काम करते हैं तो हमें कैलकुलेशन आना चाहिए कि हमारे घर में कितना टाइल्स चाहिए होगा अगर हम इसका काम करेंगे तो। ठीक है, अभी फ़िलहाल ADR ही दे देते, फिर उसके बाद करेंगे टाइल्स का काम। आगे चलिए question number 7। Question number 7 में हमारा क्या बोल रहा है, area of a rectangle is 300, area of a rectangle is 300 centimetre square and the length of diagonal is. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये वाला ना, ये तो मतलब हिला डाले, मतलब हिला देगा, देगा। अगर पहले से अगर आपने ये क्वेश्चन नहीं किया ना तो एग्जाम में ये फर्स्ट टाइम क्वेश्चन करना मतलब बहुत मुश्किल है। जिसका बहुत अच्छा मैथ्स है ऐसा टाइप क्वेश्चन वो एग्जाम में कर सकता है, नहीं तो फिलहाल नहीं कर सकता है, मुझे ऐसा लगता है, शायद मैं गलत भी हो सकता हूँ। ध्यान से सुनना, ये ग्रेड 3 का क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये वाला, मुझे भी 2 बार करना पड़ा ये वीडियो सीरीज बनाने से पहले। The area of a rectangle is 300 centimetre square. तो आपको एरिया ऑफ रेक्टेंगल आपको दिया है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल आपको दिया है 300, बहुत बढ़िया। The length of diagonal is 25 centimetre. तो यहाँ पे आपका, यहाँ पे एक रेक्टेंगल हम वैसे ड्रॉ कर लेते हैं तो बेटर समझ में आएगा आपको। तो यहाँ पे आपके पास एक रेक्टेंगल है, आपके पास सारे यहाँ पे एक रेक्टेंगल है, इस रेक्टेंगल का डायगोनल आपको दिया है, इसका डायगोनल आपको दिया है 25। मैंने मान लिया मेरा लेंथ है मेरा ए और मान लिया मतलब ब्रेड्थ है हमारा बी, ठीक है। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल का मतलब होता है length into breadth, length into breadth equals to 300। Length हमारा ए और ब्रेड्थ हमारा बी इक्वल्स टू 300। तो ए इंटू बी का वैल्यू हमने, ए इंटू बी मतलब ए बी, तो यहाँ पे हमारा ए बी का वैल्यू हमारा 300 दिया हुआ है। ए इंटू बी मतलब ए बी, ए बी का वैल्यू हमारे पास है 300, मैंने इसको रख दिया है।
बहुत बढ़िया। अगले वाले स्टेटमेंट में आप आ जाइए। अगर ये एक, अगर ये एक, अगर आपके पास डायगोनल वैल्यू 25 दिया हुआ है तो मैं यहाँ से लिख सकता हूँ A square plus B square का वैल्यू कितना है, ए स्क्वायर का A square plus B square, using Pythagoras theorem we can write A square plus B square equals to 25 का स्क्वायर। तो यहाँ से फिर मैं लिख सकता हूँ A square plus B square equals to 625। ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे आ जाइए पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल। अब देखो सर यहाँ पे अब अगला वाला मैं आपको पूछा है पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल। रेक्टेंगल का पेरीमीटर अगर आपको निकालना है तो रेक्टेंगल का पेरीमीटर है आपका two into length plus breadth. Length है हमारा ए, ब्रेड्थ है हमारा बी, तो two into A, two into A plus B. तो हमें ए प्लस बी का वैल्यू हमें चाहिए इस वाले रिलेशन यूज़ करके। तो मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ। अगर यहाँ से अगर मैं करूँगा तो देखो मैं लिख सकता हूँ ए प्लस बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला मैं लिख सकता हूँ A square plus B square plus two A B. अब बोलोगे सर आप A plus B whole square formula क्यों यूज़ कर रहे हो, अभी आपको समझ में आएगा। A plus A square plus B square का वैल्यू दिया हुआ है इसलिए हमने A plus B whole square formula use किया। A square plus B square का वैल्यू है हमारे पास six twenty five plus two into A B, A B का वैल्यू है हमारे पास थ्री हंड्रेड, तो six twenty five plus six three hundred into two six hundred, six hundred plus six twenty five, तो ये हमारे पास हो गया वन टू टू फाइव। तो A plus B whole square का वो A plus B whole square का वैल्यू है वन टू टू फाइव, तो यहाँ से फिर हमें वैल्यू मिलेगा A plus B is equals to one two two five, और वन टू टू फाइव किसका स्क्वायर वैल्यू होता है आपका थर्टी फाइव का, ये आपका थर्टी फाइव का वैल्यू होता है। तो ए प्लस बी का वैल्यू आ गया थर्टी फाइव, और अगर ए प्लस बी का वैल्यू अगर हमारे पास थर्टी फाइव आ गया तो टू इंटू थर्टी फाइव, तो टू इंटू थर्टी फाइव का मतलब है सेवेंटी, तो यहाँ पे फिर हमारा वैल्यू आ जाना चाहिए पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, तो यहाँ से फिर हमारा पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल आ जाना चाहिए सेवेंटी सेंटीमीटर, जो कि option B will be the right answer. आपके लिए ये थोड़ा खतरनाक जैसा क्वेश्चन लग रहा होगा, लेकिन चलो ठीक है, ये ग्रेड थ्री का क्वेश्चन है और एक दो क्वेश्चन पेपर में थोड़ा डिफिकल्ट रहता है, वो आपको भी पता है, इससे कोई डिफरेंस क्रिएट नहीं होता है। आप इस एक क्वेश्चन अगर आप छोड़ दोगे और आप इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन का अगर एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा कर लोगे तो ऐसा दो क्वेश्चन का वेटेज आप वहाँ ले जाओगे, है ना। तो ऐसा कभी-कभी पेपर में एक दो क्वेश्चन रहता है तो थोड़ा दिमाग ख़राब करने वाला होता है, इसको लेके आपको टेंशन नहीं लेना है, इसको लेके आप डिमोटिवेट नहीं होना है, ये डिफरेंस क्रिएट नहीं करेगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा आप कॉम्प्रिहेंशन में फोकस कीजिएगा।
ला, कल हम आपको बताएंगे कि एग्ज़ाम से पहले आपको क्या-क्या देख के जाना है, या फिर मतलब क्या देख के नहीं जाना है, मतलब कैसे एग्ज़ाम में बैठना है। फाइनल जो टिप्स होगा वो हम आपको कल बताएंगे जाने से पहले। एग्ज़ाम मतलब एग्ज़ाम में, में आप पेपर अटेम्प्ट कैसे करोगे उस चीज़ के बारे में हम कल फाइनली एक वीडियो लेके हम आपको ग्रेजुएशन लेवल के लिए हम आपको विदाई देना चाहेंगे और बहुत अच्छा होगा, डोंट वरी, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। क्वेश्चन नंबर एट में आप आ जाइए। Two times the area of a square of side x centimetre, मतलब आपको बोला आपके पास एक स्क्वायर है, ये कौन सा स्क्वायर हुआ, आपके पास कोई, आपके पास एक स्क्वायर है, आपके पास एक स्क्वायर है, आपके पास यहाँ पे एक स्क्वायर है। Two times the area of square of area of square of side x centimetre, मतलब इसका साइड है एक्स सेंटीमीटर और अगर इसका साइड एक्स स्क्वायर एक्स है तो एरिया कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर। तो two times of area of square, two times of area of square का मतलब टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। Is added to, is added to, ये ऐड किया गया है किससे, three times the perimeter of the same square, इसका पेरीमीटर के साथ ऐड किया गया। अगर इसका एक्स अगर लेंथ है तो इसका पेरीमीटर क्या होगा सर, इसका पेरीमीटर होगा आपका फोर एक्स, ठीक है। और इसका बोला two times the area of square, two times the area of square, two times of area of square is added to three times perimeter, perimeter का थ्री टाइम्स, पेरीमीटर का पेरीमीटर कितना आया फोर एक्स, इसका कितना थ्री टाइम्स, तो पेरीमीटर का थ्री टाइम्स कितना होगा हमारा ट्वेल्व एक्स। तो बोल रहा है कि two times of area, two times of area, two times of area is added to three times of its perimeter, और थ्री टाइम्स ऑफ इस पेरीमीटर कितना है ट्वेल्व एक्स। तो आपको बोला कि इसका एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन क्या होगा, two x square plus twelve x, option D will be the right answer, ठीक है जी। अगले वाले में आप आ जाइए क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन में बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन था, बड़ा इजी सा क्वेश्चन था, ये जो grade 4 लेवल का क्वेश्चन था। क्या पूछ रहा है आपका, the three sides of a triangle are 2.3 centimetre, एक साइड आपको दिया हुआ है 2.3 सेंटीमीटर, दूसरा वाला साइड दिया हुआ है 20 मिलीमीटर और तीसरा वाला दिया हुआ है आपका 23 मिलीमीटर। तीन, एक ट्रायंगल का तीन साइड आपको दिया है और आपसे पूछा है कि यह कौन सा टाइप का ट्रायंगल है, ये आपको बताना था। तो आप देख रहे होंगे तीनों साइड आपका अलग-अलग है, कोई आपका मैचअप नहीं हो रहा है। नहीं, एक मिनट रुकिए, मिली सेंटी, तो ये, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, मिली, मिलीमीटर और ये सेंटीमीटर। हमें पता है, क्या पता है कि अगर हम सेंटीमीटर से अगर हम मिलीमीटर में जाना चाहेंगे तो 10 से प्रोडक्ट करेंगे तो 2.3 इंटू टेन ये हो जाएगा हमारा मिलीमीटर। तो ये हम लिख सकते हैं 23 मिलीमीटर, ये हो जाएगा हमारा 20 मिलीमीटर और ये हो जाएगा हमारा 23 मिलीमीटर।
तो अब ये दो साइड आपका इक्वल है, और अगर आपका दो साइड इक्वल है तो हम इसको क्या बोलेंगे, आइसोसिलीस। आइसो का मतलब होता है आपका टू, तो ये वाला आपका आइसोसिलीस ट्रायंगल आपका हो जाएगा राइट आंसर, आइसोसिलीस। बहुत बढ़िया। आगे आ जाइए क्वेश्चन नंबर टेन, इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टेन में बोल रहा है the ratio of the sides of a triangle. आपका तीन साइड, तीन साइड है आपका एस वन, एस टू और एस थ्री, और तीनों साइड का रेशियो आपको दिया हुआ है आपका one is to three, one is to three, one is to, one is to two, one is to three और वन इज टू फोर। और आपको बोल रहा है कि पेरीमीटर आपको दिया है, पेरीमीटर आप पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल आपको दिया हुआ है। पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल का फॉर्मूला क्या होता है? पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल का फॉर्मूला होता है S one plus S two plus S three. S का मतलब है साइड। सर हमने रेशियो एंड प्रोपोर्शन में हमने आपको बोला था कभी भी अगर आपका फ्रैक्शन अगर आपको इस अगर आपका रेशियो अगर आपका फ्रैक्शन में दिया है तो आप नीचे वाला वैल्यू का आप एलसीएम ले लीजिए, नीचे वाला वैल्यू का आप एलसीएम ले लीजिए, और नीचे वाला वैल्यू का अगर आप एलसीएम लेंगे, नीचे वाला का वैल्यू का अगर आप एलसीएम लेंगे, ये वाला नीचे वाला वैल्यू का आप एलसीएम ले लीजिए, तो एलसीएम हमारा टू थ्री फोर का एलसीएम कितना होगा, टू से जाएगा, टू टू पे एक बार, टू थ्री पे जाएगा नहीं, टू फोर पे दो बार, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो एलसीएम आया है हमारा ट्वेल्व। तो आपको ट्वेल्व से सारा नंबर को कर देना है प्रोडक्ट, तो ट्वेल्व से मैंने सारे नंबर को मैंने प्रोडक्ट कर दिया, तो टू ट्वेल्व में सिक्स टाइम्स, थ्री ट्वेल्व में फोर टाइम्स, फोर ट्वेल्व में थ्री टाइम्स, तो अब हमारा रेशियो आ गया सिक्स फोर थ्री रेशियो। तो अगर हमने आपको, अगर हमने आपको बोला था, वैसे हमने आपको बोला था अगर रेशियो दिया हुआ है तो रेशियो हटाना है तो आप एक्स ले आइए, तो आपके पास तीनों साइड आपके पास आ गया है। तो पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल आपको दिया है वन जीरो फोर, एस वन का value six x, S two का वैल्यू फोर एक्स और एस थ्री का वैल्यू थ्री एक्स। तो यहाँ से फिर आपको मिल जाएगा thirteen x, thirteen x equals to one zero four. तो फिर यहाँ से आपका एक्स का वैल्यू आ गया एट। अगर आपका एक्स का वैल्यू एट आया तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, लॉन्गेस्ट आर्म, लॉन्गेस्ट आर्म कौन सा है हमारा, ये सिक्स एक्स। तो आप हमें बताएंगे ये कितना हो रहा है एक्स, अगर एट है तो सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, फोर्टी एट सेंटीमीटर, जो कि सबसे लॉन्गेस्ट साइड है, लॉन्गेस्ट आर्म है। ठीक है जी, ये वाला पूरा एस एल आर सी का जितना भी सारा क्वेश्चन आया हुआ था सारा का सारा पेपर में, वो सारा क्वेश्चन हम आपसे डिस्कस कर लिए। इसी टाइप के क्वेश्चंस आपको पेपर में देखने को मिलेगा। आई एम वेरी होपफुल आपको ये वीडियो बड़ा अच्छा लगा होगा। कैसा लगा आपका आपका ओपिनियन हमारे सामने आप comment सेक्शन में ज़रूर बोलना।
And I wish you all the very best for your graduate level exam. I am very hopeful you will come out in flying colours. बहुत अच्छा होगा आपका, टेंशन बिल्कुल नहीं करना है। लास्ट आवर्स में जो आपने शॉर्ट नोट बनाया था इसी को आप रिवाइज़ कीजिए और इसी को देख के जाइए, बहुत अच्छा होगा। Wish you all the very best, very very best. ऊपर वाला आप सबको कामयाब करे। Thank you so much, thank you. I will take your leave, take care and bye bye.